Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. आज है दोस्तों तीन जून, कल चार जून है और कल बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है भारत के सभी नागरिकों के लिए। कल लोकसभा चुनाव के नतीजे आ जाएंगे और उसके बाद कल ही आचार संहिता समाप्त हो जाएगा। पाँच जून से पूरी रफ्तार में काम करेंगे तीनों भर्ती आयोग। काफ़ी समय से कोई भी भर्ती पर काम नहीं हो पा रहा था। पुरानी लंबित परीक्षाएं हो, नए विज्ञापन हो, फंसे हुए रिजल्ट्स हों, सब के सब रुके हुए थे। लेकिन पाँच जून से सारी चीज़ें फिर से पटरी पर लौट आएंगी। आचार संहिता चार जून को समाप्त हो जाएगा। साथ ही साथ चार जून को यह भी पता चल जाएगा कि किसकी सरकार बन रही है। तो आप देख सकते हैं एसएससी हो, यूपीपीएससी हो, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग हो, तीनों आयोग पूरी रफ्तार से काम करेंगे, काम गति पकड़ेगा। यूपीपीएससी पेपर लीक के बाद सुरक्षा को लेकर कई विशेष इंतजाम कर रहा है। प्रश्न पत्र लीक ना हो इसको लेकर यूपीपीएससी काफ़ी ज़्यादा सतर्क हो गया है। तो आर ओ ए आर ओ का जो परीक्षा प्री वाला ग्यारह फरवरी को हुआ था, पेपर लीक के कारण परीक्षा को रद्द करना पड़ा। अभी भी लगातार जांच हो रही है और इसमें गिरफ्तारियां हो रही हैं। यूपीपीएससी की अब कोशिश है कि इस प्रकार की घटना अब कभी भी दोबारा ना हो, जब इनकी परीक्षाएं अब फिर से कराई जाएं। आर ओ आर ओ का दोबारा से प्री एग्ज़ाम होना है, फिर इसका मेंस होगा। पीसीएस की परीक्षा स्थगित हो गई थी, अन्य बहुत सारी परीक्षाएं जो स्थगित हुई थी, तो इसे भी जल्द कराया जाएगा। खबर आ रही है कि बहुत ही जल्द यूपीपीएससी से एक नया एग्ज़ाम कैलेंडर देखने को मिलेगा, जिसमें इन सभी भर्तियों के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ आप देख सकते हैं चुनाव बाद जारी होगा असिस्टेंट प्रोफेसर का विज्ञापन। यूपीपीएससी से विज्ञापन बहुत ही जल्द जारी होगा। जो एग्ज़ाम कैलेंडर था पिछला वाला, उसमें यूपीपीएससी ने बताया था कि स्क्रीनिंग परीक्षा को लेकर जो नियमावली है उसकी मंजूरी के बाद नया विज्ञापन जारी होगा। कुछ बड़े अहम बदलाव इसमें किए जा रहे हैं। तो इसमें बदलाव दोस्तों ये हो रहा है कि पहले स्क्रीनिंग परीक्षा सिर्फ छंटनी के लिए होता था, पूरा मेरिट इंटरव्यू से बनाया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। स्क्रीनिंग परीक्षा का पचहत्तर फीसदी और इंटरव्यू का पच्चीस फीसदी दोनों को जोड़कर फाइनल मेरिट बनाया जाएगा। असिस्टेंट प्रोफेसर में ये नई नियमावली तैयार कर ली गई है और मंजूरी मिलते ही इसका विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। तीन सौ से अधिक पदों का अधियाचन यूपीपीएससी को मिला हुआ है। उम्मीद है जून नहीं तो जुलाई में ये विज्ञापन हंड्रेड परसेंट जारी हो जाएगा। साथ ही साथ LT Grade, जीआईसी प्रवक्ता, खंड शिक्षा अधिकारी वगैरह की भर्तियां यूपीपीएससी से होनी है। इंतज़ार है नए एग्जाम कैलेंडर का, बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी उसमें मिलने वाली है। बात करें यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग का, तो ये आयोग भी अब तेज़ी से काम करना शुरू कर देगा। बहुत ही जल्द एग्जाम कंट्रोलर के पद पर नियुक्ति देखने को मिलेगी। साथ ही साथ बहुत सारे अन्य महत्वपूर्ण अधिकारियों और कर्मचारियों के पद खाली हैं, इनको भरा जाएगा। आचार संहिता की वजह से पिछले दो महीनों से कुछ हो नहीं पाया। जैसे ही अधिकारियों की नियुक्ति हो जाती है उसके बाद 2022 TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षाओं के बारे में ऑफिशियली बता दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से जुड़ा एक और मामला सामने निकल कर आ रहा है। आपको पता ही है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, उच्चतर शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और पीएनपी, जहां से यूपी टेट और प्राथमिक शिक्षक भर्ती होती थी, अब यहां से कोई भी भर्ती आपको देखने को नहीं मिलेंगी। सब कुछ अब नए आयोग से होगा। और इसी बीच प्रदेश के 4000 से अधिक सहायता प्राप्त जो माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य और शिक्षकों की नियुक्ति करने वाला उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड है, यहाँ से छत्तीस आउटसोर्स कर्मचारी बेरोजगार हो गए हैं। तो बड़े स्तर पर बदलाव हो रहा है। निजी एजेंसी का दो साल का अनुबंध दो दिन पहले इकतीस मई को समाप्त होने के कारण कंप्यूटर ऑपरेटर, चपरासी, सफाई कर्मी के रूप में कार्यरत छत्तीस आउटसोर्स स्टाफ को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। अब उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उच्चतर शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का कोई भी अस्तित्व नहीं रहेगा। दोनों आयोग का विलय नए आयोग में हो रहा है। नए आयोग में आपको पता ही है कि अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति हो गई है। खबर है कि बहुत ही जल्द परमानेंट अध्यक्ष की भी नियुक्ति नए आयोग में हो जाएगी। और इसी साल दोस्तों आपको बिल्कुल ये मानकर चलना है कि 2022 का असिस्टेंट प्रोफेसर और 2022 की TGT PGT ये दोनों लंबित परीक्षाएं इस साल होना तय है। यदि नए आयोग में जो भी लंबित काम है यदि जून माह में हो जाता है तो जुलाई से अगस्त तक असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा होगी और उसके बाद अगस्त सितंबर तक डिले हुआ तो अक्टूबर तक जा सकता है TGT PGT की परीक्षा। लेकिन इसी साल ये दोनों एग्जाम होंगे, एक आध महीना आगे पीछे परीक्षाएं हो सकती हैं। तो आपको सीरियस होकर पढ़ाई करने की आवश्यकता है। यूपी टेट का नया विज्ञापन हो या कोई भी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन हो, इस साल नहीं आ पाएगा, ये बिल्कुल आप मानकर चलिएगा। जो भी होगा नया विज्ञापन वो अगले साल आएगा। अभी नई भर्तियों के लिए नियमावली तय की जाएगी, एक एक पद की योग्यता डिसाइड की जाएगी, जिसमें अभी समय लगेगा। लेकिन जो पुरानी भर्ती है उसमें कुछ भी नया बदलाव नहीं होगा, वो अपनी ही नियमावली से पूरी कराई जाएगी। इस वजह से लंबित परीक्षाओं को जल्द कराए जाने का लक्ष्य है। और यूपी टेट हो, नई TGT PGT भर्ती हो, नए आयोग से भी एक असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होनी है। ये सारी भर्तियां अब अगले साल ही हो सकेंगी। एसएससी से भी कुछ भर्तियां देखने को मिलेंगी। लंबित परीक्षाओं और रिजल्ट्स को जल्द क्लियर किया जाएगा। तो ये रही आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.